दोस्तों, इससे पहले कि मैं ये रिपोर्ट आप लोगों के सामने रखूं कि उससे पहले मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछना चाहूंगा कि भाई आपको तो याद ही होगा कि इन दिनों बॉलीवुड के अनसंग वॉरियर यानी कि Ajay Devgan की कितनी सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के लिए तैयार है। हाल फिलहाल के दिनों की अगर हम लोग बात करें तो भैया अगले महीने में ही शैतान आने वाली है, उसके अगले महीने में मैदान आने वाली है। क्या उसके अगले महीने कोई फिल्म आने वाली है या फिर हम सीधा Ajay Devgan को सिंघम रूप में देखेंगे भाई 15 अगस्त को? तो भाई ये सवाल मैंने आप लोगों से क्यों पूछा है, क्योंकि भैया Ajay Devgan को लेकर एक ऐसी खबर हम लोगों के सामने आई है जिसको सुनने के बाद तो आप भी ये बात कहोगे कि भैया ऐसा लगता है कि Ajay Devgan जो है वो back to back box office पर छाए रहने की तैयारियों में जुटे हैं। यानी भैया उनकी एक फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आकर तहलका मचाकर भैया उतरने वाली होगी कि तब तक में उनकी दूसरी फिल्म फिर से एक बार बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो जाएगी तहलका मचाने के लिए, और जब तक उनकी ये फिल्म तहलका मचाकर उतरने की तैयारियों में रही होगी तब तक उनकी तीसरी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एंट्री मार लेगी और वो फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाते हुए उतर रही होगी। तो भैया उनकी एक और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आने के लिए पूरी तरह से तैयार होगी। तो भाई चार फिल्मों की मैंने आपको जानकारी दी, तीन फिल्मों का मैंने आपको नाम बताया, तो वो एक फिल्म कौन सी बच रही है जो कि भैया अगस्त के महीने से पहले सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है, जिसको लेकर भैया इस फिल्म के मेकर ने ही यह बात क्लियर कर दिया है कि औरों में कहां दम था, हाँ? औरों में कहां दम था। तो आप समझ ही गए होंगे मैं किस फिल्म की बात कर रहा हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। दोस्तों, आप लोगों को याद ही होगा कि पिछले साल हम लोगों के सामने यह जानकारी आई थी कि भाई एक बार फिर से Ajay Devgan जो हैं वो रीयूनिट हो रहे हैं अपनी बेहतरीन अदाकाराओं में से एक यानी कि भैया तब्बू के साथ में, यानी भैया तब्बू के साथ एक बार फिर से बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाने के लिए तैयार हैं Ajay Devgan अपनी रोमांटिक थ्रिलर मूवी के माध्यम से, जिसमें उनके साथ जिमी शेरगिल और भाई सई मांजरेकर जैसी अदाकारा नजर आने वाली हैं। यानी कि भाई जिमी शेरगिल और सई मांजरेकर जो है उनकी इस फिल्म में एक ऐसा किरदार निभाने वाले हैं जिसकी वजह से Ajay Devgan और तब्बू के भी पसीने छूटने वाले हैं। तो भाई इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आई थी ना कि भैया इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं बॉलीवुड के बेहतरीन डायरेक्टरों में से एक यानी कि नीरज पांडे, जिसका काम पिछले साल ही शुरू हुआ था। तो भाई Ajay Devgan की इस फिल्म को लेकर ये जानकारी हम लोग के सामने आ गई है कि भैया इस फिल्म का जो शूटिंग शेड्यूल है वो पूरा हो चुका है और ये फिल्म पोस्ट प्रोडक्शन के फेज में आ चुकी है और बहुत जल्दी ही इस फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन कंप्लीट हो जाएगा और ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होने के लिए तैयार रहेगी। यानी कि भैया इस फिल्म को लेकर ये जानकारी हम लोग के सामने आ रही है कि भाई इस फिल्म के मेकर यानी कि भैया नीरज पांडे ने इस फिल्म को लेकर यह बात क्लियर कर दी है कि उनका इस फिल्म का काम जो है वो बहुत जल्दी ही कंप्लीट होने वाला है और इस फिल्म को जनता बहुत जल्दी ही सिनेमा घरों में देख सकती है। यानी कि भैया ये फिल्म जून के महीने में ही बॉक्स ऑफिस का रास्ता तय कर लेगी। तो भाई back to back Ajay Devgan कितनी सारी फिल्में दे रहे हैं मेरे भाई, लेकिन अगस्त के बाद में भी उनको कुछ और फिल्में देनी चाहिए थी, मुझे ऐसा लग रहा था। मैं मजाक कर रहा हूँ यार, यानी कि इतना सट सट कर तो मुझे ऐसा लगता है कि Ajay Devgan को इतनी सारी फिल्मों को रिलीज नहीं करना चाहिए था। पहले वो शैतान को रिलीज कर रहे हैं मार्च के महीने में, फिर अप्रैल में वो मैदान को रिलीज कर रहे हैं, फिर उसके बाद भैया मई को छोड़कर वो जून में लेकर आ रहे हैं भाई अपनी अगली फिल्म को। यानी कि भैया अगर ये फिल्म रिलीज होती है औरों में कहां दम था, तो भैया उस फिल्म के बाद फिर अगस्त में आ रही उनकी ये फिल्म, यानी कि भाई सिंघम का पार्ट थर्ड। तो भाई थोड़ा सा गैप और ले सकते थे Ajay Devgan, लेकिन चलिए बैक टू बैक अगर उनकी ये चारों फिल्में बॉक्स ऑफिस पर आ रही हैं तो अब देखने वाली बात है कि भैया उनकी कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आकर सबसे ज्यादा तहलका मचाती है। वैसे आप लोगों को क्या लगता है Ajay Devgan की कौन सी फिल्म इस साल बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज्यादा बिजनेस करेगी? क्या वो शैतान रहेगी, या फिर वो मैदान रहेगी, या फिर वो औरों में कहां दम था रहेगी, या फिर वो सिंघम का पार्ट थर्ड रहेगी? अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जोर दबाइएगा।